Hello guys, welcome back. So आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Leetcode weekly contest three ninety का fourth problem, that is three zero nine three longest common suffix queries. ठीक है, तो जस्ट अ डिस्क्लेमर कि जिन लोगों ने एक बार ट्राई पढ़ा हुआ है उनको ये साफ साफ दिख रहा होगा कि ये ट्राई का स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है कोई दिक्कत की बात नहीं है, इस वीडियो में हम बहुत अच्छे से चीज़ों को समझेंगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसने क्वेश्चन में क्या बोला, क्वेश्चन में बोला कि हमारे पास दो एरे हैं स्ट्रिंग्स की, एक है वर्ड्स कंटेनर, एक है वर्ड्स क्वेरी। ठीक है, तो अब हमें हर एक क्वेरी के लिए, तो वर्ड्स क्वेरी का हर एक क्वेरी के लिए बेसिकली कि जो भी हमारे पास let's say कि दो एरे दिए हो ना, एक वर्ड्स क्वेरी एक वर्ड कंटेनर, तो हमें हर एक क्वेरी के लिए, ठीक है, एक क्वेरी हो गया, पहला क्वेरी उठाया हमने, हमें क्या करना है कि हमें देखना है कि वर्ड्स कंटेनर में कौन कौन से वर्ड है जिनकी सफिक्स और ये इसकी सफिक्स कॉमन आ रही है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे ए बी सी डी है और यहाँ पे सी डी है, ये तो पूरा पूरा ही इसका सफिक्स में बन जा रहा है। सिमिलरली यहाँ पे बी सी डी है और ये सी डी है, तो ये भी पूरा पूरा सफिक्स बन रहा है इसका भी, और यहाँ पे एक्स बी सी डी है और यहाँ पे सी डी, तो ये सारे ही ऐसे हैं कि इनमें और इनमें एक कॉमन सफिक्स है। तो सबसे पहले क्या करना है कि हमें Longest Common Suffix निकालना है। ठीक है, कोई भी एक क्वेरी आई के लिए, ठीक है, जो भी वर्ड्स क्वेरी आई में दिया हुआ है, एक पर्टिकुलर आई के लिए Longest Common Suffix निकाल लेना है। ठीक है, अब जैसे इस केस में हमारे पास है कि ये तीनों में ही Longest Common Suffix बराबर है, क्यों? क्योंकि इसमें भी सफिक्स सी डी आ रहा है, इसमें भी सफिक्स सी डी आ रहा है, इसमें भी सफिक्स सी डी आ रहा है। ठीक है, तो उसके बाद क्या करना है कि अगर बहुत सारे ऐसे हैं, जैसे कि अगर इसमें एक से ज़्यादा हो गया ना, कि एक से ज़्यादा वर्ड से कंटेनर में जिनका suffix longest common suffix equal आ जा रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि अब हम देखेंगे कि जो दो स्ट्रिंग्स हैं, कोई भी मतलब जितने भी स्ट्रिंग्स हैं उनमें से जो सबसे स्मॉलेस्ट लेंथ की स्ट्रिंग है ना, हम पहले उसको पिक करेंगे। ठीक है, और उसके बाद अगर मान लो कि दो ऐसे स्ट्रिंग्स हो गए जिनका स्मॉलेस्ट लेंथ भी बराबर हो गया, तो जो पहले आया है हम उसको पिक करेंगे। ठीक है, उसको पिक करने का मतलब क्या है कि उसका जो इंडेक्स होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा उस पर्टिकुलर क्वेरी के लिए। ठीक है, तो बेटर है ये एग्जांपल देखते हैं, इससे ज़्यादा अच्छे समझ आएगा। तो ये देखो, जैसे कि यहाँ पे लिखा है जी एच, तो हम पहले चेक करेंगे कि कौन कौन सा वर्ड है जिसका सफिक्स है और इसमें कोई कॉमन सफिक्स निकल रहा हो, नहीं भी निकल रहा होगा तब तो कुछ भी उठा सकते हैं। ठीक है, तो पहले ये देखो, इसमें जी एच है, इसमें जी एच है, इसमें जी एच है, तीनों में जी एच है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें देखना होगा कि सबसे छोटा साइज किसका है। तो सबसे छोटा साइज किसका लग रहा है, ठीक है, इसका, क्योंकि तीन और तीन छः कैरेक्टर ही है, बाकी सब में ज़्यादा छः से ज़्यादा कैरेक्टर है। तो इसके लिए क्या आंसर हो गया, ये वाला हो गया, इसका इंडेक्स, इसका इंडेक्स क्या है टू, तो इसका इंडेक्स आ गया टू। ठीक है, सिमिलरली अब ये वाला देखते हैं, अगर ये वाला देखेंगे तो इसका सफिक्स क्या है, सबसे अगर पीछे से सफिक्स क्या ही होता है जो हम पीछे से देख रहे होते हैं, तो पहले अगर एच के लिए चेक करेंगे क्या एच आ रहा है, एच आ रहा है, हाँ एच तो सब में ही आ रहा है। फिर देखेंगे कि जी आ रहा है, तो अगर जी को चेक करेंगे हम जी एच, तो इसमें जी एच है, इसमें भी जी एच है, इसमें भी जी एच है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आया एफ, तो इसमें देखो इसमें है एफ जी एच, पर इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब कि लॉन्गेस्ट कॉमन सफिक्स इसके लिए कितना हो सकता है, ये एफ जी एच। उसके बाद हम लोग फिर चेक करेंगे कि बी है इसमें, नहीं इसमें बी नहीं है, ठीक है। तो हमें इतना समझ में आ गया कि क्या, कि अगर हम इसको इसके लिए अगर चेक कर रहे हैं तो ये वाला एक स्ट्रिंग है जिससे लॉन्गेस्ट कॉमन सफिक्स निकल रहा है जिसका साइज थ्री होगा, ठीक है, और कोई है ही नहीं। तो इस केस में हमारे लिए इसके लिए आंसर क्या हो गया, जीरो, ठीक है। सिमिलरली ऐसी सब चीज के लिए निकालते जाएंगे। और फिर एक केस ये भी देख लो कि अगर मान लो जिसके हमें क्या देखना है, ये एक्स वाई जेड, तो कोई भी ऐसा सफिक्स है ही नहीं जिसका एक्स वाई जेड सफिक्स और इसके साथ कोई सफिक्स मैच कर रहा हो, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लॉन्गेस्ट कॉमन सफिक्स है उसका लेंथ क्या हो गया, जीरो। तो अब देखो जितने भी स्ट्रिंग्स है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि जो सबसे स्मॉलेस्ट साइज का स्ट्रिंग है उसको उठा लेंगे। अगर मान लो कोई इसके साइज साथ अगर इक्वल रह रहा होता है इसके आगे, तो जो स्मॉलर इंडेक्स होता है वो उठाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन I hope एकदम क्लियर होगा। अब देखो इसको एक तरीका मैप से हम सॉल्व कर सकते हैं। मैप से कैसे सॉल्व कर सकते हैं कि सारे सफिक्स निकाल लो और उसके कॉरस्पॉन्डिंग इंडिसेस, उसके साइजेस, ये सब मेंटेन कर लो। पर अगर मैप से सॉल्व करने जाओगे तो वो एम एल ई दे देगा, मेमोरी लिमिट एक्सीडेड, ठीक है। इसलिए हम मैप के सॉल्यूशन पे नहीं जाएंगे, जो कि स्टैंडर्ड है भी नहीं। हमें जब भी ऐसा दिखे कि हमें कभी प्रीफिक्स सर्च करना हो, सफिक्स सर्च करना हो, इसका मतलब अगर जब भी हमें ग्रुप ऑफ वर्ड्स देके और उसमें सर्च करने की बात कर देना, तो साफ साफ हमें समझ जाना है कि ये क्वेश्चन है ट्राई का, ठीक है। एक बार हम पहले ट्राई का कॉन्सेप्ट देखते हैं। ट्राई होता क्या है? ट्राई कुछ नहीं होता है। ट्राई is ऐसा मान लो कि एक जैसे ट्री है ना, कि ये एक नोड है, फिर यहाँ से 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 एक नोड है, ऐसे चलते जाता चलते जाता चलते जाता है, ठीक है। तो अब देखो कोई भी एक वर्ड दिया तो हम सबसे पहले ना इनिशियल एक हेड मान लेते हैं, ठीक है। मैं इतना क्यों बड़ा बना रहा हूँ बताता हूँ, ठीक है। मान लेते हैं कि ये हेड है, ठीक है। अभी हेड कुछ नहीं कर रहा है, ये हेड नल को पॉइंट कर रहा है। ये देखना, ये बेसिकली इसमें हो गया जीरो ए से लेके जेड तक। हम मान के चलते हैं कि हम स्मॉलर कैरेक्टर से, मतलब लोअर केस अल्फाबेट से, तो इंडेक्सेस वाइज देखोगे तो जीरो वन टू थ्री करते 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 ट्वेंटी फाइव तक जाएंगे। अब देखो हम ये कह रहे हैं कि इनिशियली कुछ नहीं है, कोई वर्ड नहीं है हमारे पास, तो इसका मतलब कि क्या कोई ए है हमारे पास। हम ऐसा वर्ड्स देखकर ऐसा वर्ड देखेंगे कि जिसका जिसका फर्स्ट कैरेक्टर ए हो, तो अभी तो हमारे पास कोई वर्ड ही नहीं है, तो हम क्या कर देंगे, इसको कर देंगे कि नल, ठीक है। सिमिलरली भी कोई वर्ड नहीं है तो सबके लिए हमने कर दिया इनिशियलाइज नल से, ठीक है, कि सब में नल है। अब देखो, अब किसी ने मुझे बोला, अब देखो ट्राई में ना हमेशा हम दो ऑपरेशन रखते हैं, ठीक है, मतलब ज्यादा भी हो सकता है पर मिनिमम दो ऑपरेशन रखेंगे। एक तो होगा हमारा इंसर्ट का, ठीक है, एक कह लो फाइंड या सर्च का, ठीक है। अब दोनों हम अपने अकॉर्डिंग ट्वीक करते हैं थोड़ा बहुत कि हाँ भाई कैसे इंसर्ट करना है या क्या फाइंड सर्च करना है, उसके अकॉर्डिंग हम थोड़ा थोड़ा इंप्लीमेंटेशन में बाद में जाएंगे। तो मान के चलते जब हम इंसर्ट करने जाते हैं, पहले इंसर्ट देखते हैं, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले यही एग्जाम्पल उठा लेते हैं, तो यहाँ देके रखा है ना कि ए बी सी डी, ठीक है, पहला कैरेक्टर है A B C D, sorry पहला वर्ड है ए बी सी डी। तो अब देखो हमें हेड के पास कुछ नहीं है, तो अब मेरे पास एक ही वर्ड है, ठीक है, let's say कि एक ही वर्ड है। तो अब मैं क्या करूंगा कि क्या मेरे पास पहला पोजीशन पे ए है, अभी अभी कुछ नहीं था, एम्प्टी था, तो मैं कहूंगा कि भाई मेरे पहले पोजीशन पे ए है, तो यहाँ पे एक और नोड ऐड कर दो। तो अब ये यहाँ पे एक और नोड ऐड करने का मतलब क्या है कि यहाँ से एक एक नया नोड क्रिएट करेंगे हम छब्बीस साइज का ही, ठीक है, एक नया नोड करेंगे, इसके साथ एक और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी होगा, उस पर भी हम लोग बात करेंगे, पर पहले ऐसे समझते हैं, ठीक है। अब देखो अगर यहाँ पे ये ए पोजीशन से मैंने इसका एड्रेस, इसका मान लेते हैं कि एड्रेस कुछ तो था, इसका एड्रेस लिख देते हैं कि मान लेते हैं इसका एड्रेस है दो सौ, ठीक है ना, इसका एड्रेस है दो सौ। अब इसका एड्रेस जो नया वाला बना है इसका एड्रेस है मान लेते हैं चार सौ, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा कि इस नोड का एड्रेस मैंने यहाँ पे रख दिया, तो अब ये नल नहीं रहा, ठीक है। एक सेकंड में कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि अच्छे से दिखे कि मैंने कर दिया चार सौ, कि भाई ये हो गया चार सौ, कि ए के ए के पास क्या है कि एक एड्रेस है चार सौ। अब देखो यहाँ पे इनिशियली सब नल होगा, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि बस अभी तक हमने इतना ट्रैवर्स करा था ए तक, इसका मतलब ये है कि जो रूट पोजीशन है और इनिशियल पोजीशन पे मेरे पास कोई एक ऐसा वर्ड है, ठीक है, जो एटलीस्ट ए से स्टार्ट होता है। अभी आगे क्या हो रहा है हमें नहीं पता, ठीक है ना, ए से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब देखो बी पे गए, बी पे गए, इसका मतलब क्या है कि देखो अब जो ए स्टार्ट हुआ है तो ए के बाद ही बी आएगा ना भाई, ठीक है ना। हम क्या करें, हम एक ऐसा बना रहे हैं कि हाँ भाई यहाँ पे ए था इनिशियल पोजीशन पे, देखो और भी हैं पर हमने सब एम्प्टी करके रखा हुआ है, तो बाकी उससे मतलब नहीं है। अब ए का जो नेक्स्ट वर्ड है वो क्या है, तो ए के बहुत सारे हो सकते हैं, अगर मतलब जो टेक्निकल पॉसिबिलिटी है वो क्या हो सकता है, ए के बाद ए हो सकता है, बी हो सकता है, सी हो सकता है, डी ई एफ जी एस करके जेड तक हो सकता है, पर बाकी नहीं है अभी, तो हम क्या करेंगे सबको नल रख दिया कि इनिशियली कुछ नहीं है तो सबको हमने नल कर दिया। अब देखो जब इसका सेकेंड कैरेक्टर आएंगे बी, तो हम क्या करेंगे कि इसका जो ए है ना, ए का ये वाला, तो इसका जो बी वाला पोजीशन है यहाँ पे एक नया नोड इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। नया नोड इंसर्ट करा हमने, फिर वापस वही छब्बीस साइज का बनेगा, let's say कि इसका एड्रेस छह सौ हो गया, ठीक है, या वैसे इक्वली नहीं डिवाइड करते, let's say कि सात सौ हो गया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे नल हटा के, यहाँ पे नल हटा के हम क्या करेंगे, यहाँ पे भर देंगे कि सेवन हंड्रेड। तो अब देखो ए था, ए में बी था, ठीक है, बी का जो भी था सेवन हंड्रेड, हमने सब कुछ बी में पहले नल कर दिया। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर पर जाएंगे, ये बोलेगा कि सी पे, तो अब हम जो इसका सी वाला पोजीशन है, ये थर्ड पोजीशन, इस पे हमने एक और नोड भर दिया, ठीक है, इसको हम भर दे रहे हैं, ठीक है। इसके बाद इसने कहा कि इसके बाद डी है, तो हमने डी पे गए, यहाँ पे, यहाँ पे let's say कि देखो zero one two three four ऐसे same zero one two three four number wise, तो डी कौन सा हो जाएगा, ये थ्री वाला। तो यहाँ पे हमने एक और नोड बना दिया, ठीक है, और अब डी के आगे कुछ नहीं है तो हमने सबको नल कर दिया, ठीक है ना। अभी के लिए इतना ही समझो कि सबको नल कर दिया। अब देखो अब ए बी सी डी हमने इंसर्ट कर दिया। अब मान लो कि अब मेरे पास एक दूसरा वर्ड आता है ए बी, इसमें से उठा लेते हैं, दूसरा वर्ड हमारे पास क्या है, बी सी डी, ठीक है, बी सी डी।
बी सी डी, खैर तो उसमें कोई कॉमन ही नहीं होगा। Let's say for a better example हम लोग कंसिडर कर लेते हैं कि एक और वर्ड आ गया ए बी डी, ठीक है ना, एक और वर्ड आ गया ए बी डी, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहली चीज कि हम देखेंगे हेड पे क्या कोई ऐसा वर्ड है, या अभी हमारे पास ऐसा पॉसिबिलिटी है कि क्या फर्स्ट वर्ड ए हो सकता है। बोलेगा कि हाँ, हमने जो पहले भी वर्ड इंसर्ट करे उसमें से थे वर्ड्स, तो इसका मतलब हम ए के लिए अलग से कुछ नहीं बनाएंगे, हम सेम ए में पुश करेंगे, ठीक है। कि अब देखो ए के बाद हमें पता है पहले कि जो ए के पोजिशन है इसमें सब नल था एक्सेप्ट बी, इसका मतलब क्या था कि ए के बाद बी आया था, ठीक है। अब देखो अब हमें क्या पता है कि ए के बाद बी आया है, वो कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास ए का बाद बी आया है, हाँ आया है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे पहले से भी था अभी भी है, हम कोई चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखो बी के बाद बी के बाद अगर हम चेक करेंगे क्या डी आया है, बोलेगा कि नहीं डी तो भाई हमारा नल है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि देखो सी पे हमारे पास इंसर्टेड था, अब यहाँ पे हम कर दिए डी के लिए भी एक इंसर्ट, ठीक है, डी के लिए भी इंसर्ट कर दिया और सबको इसमें हमने नल कर दिया। तो देखो हमारे लिए जो ए बी जो कॉमन पार्ट था, ए से बी, ठीक है, ए फिर बी, फिर बी के बाद हमारे पास दो चांसेस थे, एक सी पे जाए या तो डी पे जाए। अगर सी पे जाते तो ये वाले वर्ड की तरफ चल जाते हैं और डी की तरफ जाते हैं तो ये वाले वर्ड पे चले जाते हैं, ठीक है। तो I hope यहाँ तक समझ आया होगा कि इंसर्शन कैसे हो रहा है। अब देखो हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें क्या चाहिए होगा, हमें चाहिए होगा इंडेक्स, कि जो भी वर्ड है, ठीक है। एक चीज यहाँ समझो कि जब हमने वर्ड इंसर्ट कर दिया तो फाइनल में हमें इसको मार्क करना पड़ेगा ना कि हाँ भाई यहाँ पे एक वर्ड इंसर्टेड है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे हाँ भाई एक वर्ड इंसर्टेड है। पर हमारा क्वेश्चन देखोगे, हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि तुम्हें हर एक पोजीशन पे कि जो Longest Common Suffix, अच्छा हाँ एक चीज मैं बता दूं कि देखो अभी हम प्रीफिक्स पे वो कर रहे थे ना कि प्रीफिक्स पे ट्रैवर्स कर रहे हैं, तो देखो प्रीफिक्स सफिक्स में हमें कोई टेंशन लेना ही नहीं है। अगर हम लूप चला रहे थे I equals to zero से I less than N तक, इसी लूप को हम रिवर्स कर देंगे I N minus one से i greater than equal to zero तक, ठीक है, और आई माइनस माइनस, यहाँ पे आई प्लस प्लस था, तो देखो हो गया ना ये। अगर हम अब अब इसमें अगर हम प्रीफिक्स की बातें कर रहे हैं तो ये हो गया हमारा सफिक्स, तो हम जो लूप चलाएंगे हम वो उल्टा चलाने लगेंगे, तो इससे हमारा जो ये जो ट्री बनेगा ना ट्राई के लिए, ठीक है, जो ट्राई बनेगा वो हमारा सफिक्स के बेसिस पे बन जाएगा। अब देखो अब देखो एक चीज ध्यान से समझना कि कोई भी एक वर्ड इंसर्ट कर रहा है हम लोग, ठीक है, हमने कोई भी एक वर्ड इंसर्ट करा, यहाँ पे ए इंसर्ट करा, यहाँ पे ए इंसर्ट करा, इसका मतलब क्या है कि हाँ हमारे पास कोई एक ऐसा वर्ड होगा एकदम इनिशियल में, इनिशियल में कि कोई एक ऐसा वर्ड है जिसका पीछे एकदम लास्ट कैरेक्टर ए है, क्योंकि क्योंकि लूप हम उल्टा चला रहे हैं ना, ठीक है, याद रखना कि उसका लास्ट कैरेक्टर ए है, इसका मतलब कि कॉमन सफिक्स ए हो सकता है। अब देखो, अब एकदम पहला वर्ड है, एकदम पहला वर्ड है, तो इसके लिए हमें कोई टेंशन नहीं है। पर अगर इसके बाद कोई एक और वर्ड आया, इसके लिए बाद कोई एक और वर्ड आया जिसका सफिक्स भी ए हो, जिसके लास्ट लास्ट कैरेक्टर जिसका ए है, तो अब हमारे पास जो क्वेश्चन में कंडीशंस दी हुई थी उसके अकॉर्डिंग हमें अपने वैल्यूज देखने पड़ेंगे कि कौन से इंडेक्स का जो वर्ड है वो उसका साइज छोटा है, कौन से वर्ड का छोटा है, ठीक है ना, कौन से वर्ड का लेंथ छोटा है, साइज छोटा है, ठीक है ना। तो अब हम देखो इनिशियल जब फर्स्ट टाइम इसको इंसर्ट कर रहे होंगे ना, हम एक वेरिएबल ले लेंगे इंडेक्स, ठीक है। अगर फर्स्ट टाइम इंडेक्स वो कर रहे हैं इंसर्ट, तब तो जो भी वर्ड था उसका इंडेक्स हम चुपचाप चुपचाप यहाँ पे भर देंगे और एक और वेरिएबल रखेंगे साइज, और उसका साइज भी यहाँ रख देंगे, ठीक है। जब नेक्स्ट टाइम आएंगे ना, नेक्स्ट टाइम आएंगे तो हम चेक करेंगे कि जो नेक्स्ट टाइम का जो वर्ड है उसका जो इंडेक्स है, ठीक है, और उसका जो साइज है, पहले साइज चेक कर लेंगे कि अगर साइज बड़ा हुआ तब तो कुछ अपडेट करने की जरूरत नहीं है, अगर साइज छोटा हो गया, ठीक है, तो इसको पक्का पक्का अपडेट कर देंगे। अगर इक्वल हुआ तो भी अपडेट करेंगे, पर अगर let's say कि हम zero one two three four ऐसे करके लाइन से जा रहे हैं तो हमें पता है कि अगर दो का सेम साइज है तो हम जीरो को ही प्रेफर करेंगे, तो हम सेम वाला केस को ऐसे ही इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है ना। वो चीज़ें इंप्लीमेंटेशन डिटेल में अच्छे से समझ आएगी। पर यहाँ से हमें क्या चीज़ समझ आया कि जो भी एक ट्राई का नोड होगा ना उसमें तीन इंफॉर्मेशन है, एक उसके चिल्ड्रन नोड्स का एड्रेस, ठीक है, अगर वो एग्जिस्ट करता है तो, दूसरा एक इंडेक्स और एक साइज। तो हमारा एक हम क्या करेंगे ना कि हम एक अलग से नोड बना लेंगे, ठीक है। ये ट्राई की स्टैंडर्ड इंप्लीमेंटेशन है, आप कहीं भी पढ़ोगे तो आपको ऐसा ही दिखेगा ऑलमोस्ट, ठीक है, कि हमने एक नोड बना लिया, इसमें अब हमने क्या बना लिया, एक हम int pointer, sorry int pointer नहीं बनाएंगे, हम बनाएंगे नोड पॉइंटर। क्यों? क्योंकि ये हर एक नोड पे हम क्या कर रहे हैं ना, बेसिकली नोड का एड्रेस ही तो स्टोर कर रहे हैं ना यहाँ पे कोई भी कैरेक्टर के कॉरस्पॉन्डिंग। तो हम ये बना लेंगे नोड पॉइंटर, और हमें पता है कि ये टोटल छब्बीस कैरेक्टर ही हो सकता है हर एक नोड के चिल्ड्रन, टोटल छब्बीस चिल्ड्रन ही हो सकते हैं किसी भी एक पर्टिकुलर नोड के। तो हम एक यहाँ पे चिल्ड्रन बना लेंगे ऐसे, ठीक है, यहाँ पे एल होगा चिल्ड्रन, और ये हो जाएगा साइज इसकी छब्बीस, ठीक है। अब इसके साथ हमें दो वेरिएबल और रखने थे, क्या, एक हो गया इंडेक्स, ठीक है, और एक हो गया इसका साइज। तो अब मान लेते हैं कि इनिशियली इसका साइज चाहे तो इंट मैक्स रख सकते हैं, नहीं भी रखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब ये हो गया। अब देखो जब हम ट्राई बनाएंगे, ठीक है, अब हम एक बनाएंगे ट्राई, ठीक है, अब हमने एक ट्राई बनाया। अब देखो ट्राई जैसे ही बनाएंगे ना, let's say class बनाओ स्ट्रक्ट बनाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, हमने बना लिया। अब हमें पता है कि इसके अंदर सबसे पहले एक तो रूट नोड क्रिएट करना होगा हमें, तो हमने उसके लिए लिख दिया, हमने उसके लिए लिख दिया कि क्या, कि node pointer, node pointer root, जो हमने सबसे पहली बारी में बनाया था यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे जो सबसे पहली बारी में बनाया हमने, उसके लिए हमने क्या करा, इसके लिए हमने लिख दिया कि ठीक है भाई ये तो चलो उसका एकदम रूट हो गया या हेड हो गया कह लो, ठीक है। अब इसमें हमें दो फंक्शन होंगे, एक इंसर्ट करने का, ठीक है, जिस पर अभी हमने बात कर लिया, और दूसरा होगा एक सर्च करने का, ठीक है। तो देखो इंसर्ट और सर्च ना एक बार कोड से चल के समझते हैं, बहुत ईजिली समझ आएगा, ठीक है। I hope logic तो क्लियर होगा ही कि अभी क्या करने वाले हैं हम, बस एक बार देखते हैं कोड से, फिर बहुत अच्छे से समझ आएगा। देखो सबसे पहले बात, जैसा हमने डिस्कस करा, हमने एक बना लिया नोड, ठीक है। नोड में जो चीज़ें हमने डिस्कस करी कि हाँ भाई वो छब्बीस चिल्ड्रन होंगे उसके, तो उनको स्टोर करने के लिए छब्बीस साइज का एक नोड पॉइंटर का एक एरे बना लिया, ठीक है। एक इंडेक्स बना लिया और एक साइज बना लिया, ठीक है। ये माइनस वन क्यों हमने करा ये हम देखते हैं बाद में, देखते हैं इसको, ठीक है। अब देखो सबसे पहली चीज हमने क्या करा कि रूट को इनिशियलाइज करा। अब देखो हाँ एक और क्लास बनाया हमने, ठीक है, क्योंकि नोड के नोड्स इसी अंदर बनेंगे ना, सॉरी नोड जो बन रहा होगा हर एक नोड, मतलब ट्राई में क्या है नोड्स बन रहे हैं ना, तो ट्राई क्लास के अंदर एक रूट नोड बन गया, ठीक है। उसको हमने इनिशियली सबको देखो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या होता है, ये इनिशियलाइज हो जाएगा नल से, तो हमें अलग से नल करने की जरूरत नहीं है। तो हमने जब यहाँ करा रूट नोड, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो सबसे ऊपर हमने बना के रखा हुआ था यहाँ पे ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये हमने जो बना के रखा है वो हमारा क्रिएट हो गया, ठीक है। अब देखो अब हमने इसमें एक मेथड डिफाइन किया इंसर्ट का, ठीक है, और एक मेथड डिफाइन किया फाइंड का या सर्च का, जो भी कहना आप कह लो, ठीक है। तो इंसर्ट का मेथड देखते हैं। अब देखो सबसे पहले हमने यहाँ पे दो चीजें पास करी हुई है, एक इंडेक्स और एक पास करा हुआ है स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये तो एक्चुअल स्ट्रिंग हो गई, ठीक है। और ये इंडेक्स की जो ये एरे लिस्ट दिया हुआ है ना, या वर्ड्स कंटेनर दिया हुआ है हमें, इसमें उसके क्या इंडेक्स है वो हम पास कर रहे हैं, अगर तुम यहाँ से देखोगे इंसर्ट करने टाइम तो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी देख ही लेते हैं एक बारी। सबसे पहले हमने क्या करा, आंसर बना लिया है, ठीक है। हमने ट्राई बना लिया कि ठीक है भाई ट्राई है, और ये देखो ये हमने इंडेक्स और ये इंटमैक्स हमने रखा है क्योंकि हमें एक वो भी तो चाहिए ना कि अगर कोई कॉमन सफिक्स होगा ही नहीं, कोई कॉमन सफिक्स होगा ही नहीं, तो उसमें हमें वो वाला इंडेक्स चाहिए होगा जिसका साइज मिनिमम हो, ठीक है, और एकदम लेफ्ट मोस्ट इंडेक्स, ठीक है। तो हमने उस चीज़ के लिए यहाँ पे इंडेक्स और साइज रखा हुआ है, ठीक है। पर आप देखो हर एक कंटे वर्ड को उठा रहे कंटेनर में से, ठीक है, क्यों? क्योंकि हमें अब ट्राई प्रिपेयर करना है ना, तो हम ट्राई में इंसर्ट कर रहे हैं। इंसर्ट करते टाइम उस वर्ड का क्या इंडेक्स है वो पास कर दे रहे हैं और एक्चुअल वर्ड पास कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो इंसर्ट फंक्शन देखते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट हम कहाँ से करेंगे, रूट। जब भी इंसर्शन करने लग जाते हैं तो हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, रूट से स्टार्ट करेंगे। तो हमने रूट से स्टार्ट किया। अब देखो हम इसको देखो रिवर्स ऑर्डर में चला रहे हैं, मतलब कि जो स्ट्रिंग था उसको पीछे से स्टार्ट कर रहा है ट्रेवर्स करना। तो इसका मतलब क्या होगा कि हम सफिक्स देख रहे हैं इंस्टेड ऑफ प्रीफिक्स। वही हमारा क्वेश्चन भी था कि हमें सफिक्स देखना है, ठीक है। अब हमने देखा तो अगर देखो cur of children S J minus A नहीं है, इसका मतलब क्या होता है, इस लाइन को ध्यान से समझते हैं। जब मैंने लिखा ऐसे कि जो भी करंट नोड पे हैं हम, इसका चिल्ड्रन ठीक है, इसका चिल्ड्रन का S of J minus A, इसको देखते ध्यान से ये क्या एग्जैक्टली डिनोट कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि जो भी हमारे पास नोड है, ठीक है, जिस नोड पे अभी हम लेट्स से कि एकदम स्टार्टिंग में स्टार्टिंग वाले करंट नोड पे होंगे, एकदम रूट नोड पे, तो हम चेक कर रहे हैं कि देखो जो भी करंट नोड है, करंट नोड क्या होगा, ये कर क्या होगा बेसिकली, कर कोई पॉइंटर होगा, तो पॉइंटर का कोई एलिमेंट एक्सेस करना होता तो हम क्या लगाते हैं, एरो ऑपरेटर, तो हम एरो ऑपरेटर से, तो देखो बेसिकली ये एक नोड होगा, ठीक है, जिसमें ये छब्बीस साइज का एक चिल्ड्रन का एरे होगा जो नोड पॉइंटर टाइप का होगा, एक इंडेक्स होगा और एक साइज होगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या चेक, इसका नाम क्या है, ये चिल्ड्रन नाम है ना इसका, ठीक है। तो हम देखो हम क्या कर रहे हैं, S of J minus A, अगर एस ऑफ जे अगर ए है, ठीक है, तो ए माइनस ए कितना हो जाएगा, जीरो। सिमिलरली अगर ये मान लो कि बी रहता तो बी माइनस ए कितना हो जाता, वन। तो बेसिकली ये मैपिंग हमारी करा दे रहा है कि ए को मैप कर दे रहा है जीरो से, बी को मैप कर दे रहा है वन से, सिमिलरली जेड को मैप कर देगा ट्वेंटी फाइव से, और इसलिए हमने ट्वेंटी सिक्स साइज का बनाया था, तो जीरो से ट्वेंटी फाइव तक उसके इंडिसेस हो जाते हैं। अब देखो ये बोल रहा है कि कर जो करंट ये नोड है इसका चिल्ड्रन का एक पर्टिकुलर पोजीशन, let's say कि ये बी की बात कर रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये चेक कर रहा है कि क्या यहाँ पे कोई वैल्यू है। अगर यहाँ पे वैल्यू है इसका मतलब क्या है कि हमने पहले ही कोई एक वर्ड इंसर्ट किया है जो उस पर्टिकुलर पोजीशन, और ये अगर ये फर्स्ट नोड है तो फर्स्ट नोड पे यहाँ पे उसके लिए बी एग्जिस्ट करता है। अगर ऐसा नहीं होगा तो हमें क्या करना पड़ेगा कि एक और नोड बनाना पड़ेगा ऐसा, ठीक है, जिसके अंदर ये वापस छब्बीस साइज कैसे होंगे, इंडेक्स होगा और साइज होगा, और इसका एड्रेस जो होगा वो उठा के हम इसमें डाल देंगे। बेसिकली ये यहाँ से ऐसे पॉइंटर बना देंगे, ठीक है ना। तो ये वही चीज कर रहा है यहाँ पे। देखो कि सबसे पहले हमने चेक किया कि अगर ये इंडेक्स नल है तभी तो इसका नॉट उसके आगे हमने लगाया हुआ है, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। अगर ये नल है तो इसका मतलब क्या क्या हमें नया नोड इंसर्ट करना पड़ेगा, तो हम इसलिए यहाँ पे नोड लगा दिया। और देखो यहाँ पे हमने उस पोजीशन पे, उस पर्टिकुलर चिल्ड्रन के पोजीशन पे हमने एक न्यू नोड इंसर्ट कर दिया, ठीक है। एल्स ऐसा भी तो हो सकता है ना कि मान लो कि हम सेकंड टाइम भर रहे थे, यहाँ पे है ये पहले से ही, तो हमें नया नोड क्रिएट करने की जरूरत ही नहीं है, हम चुपचाप से नेक्स्ट पोजीशन पे आ सकते हैं, ठीक है ना। तो हम चुपचाप से नेक्स्ट पोजीशन पे आ गए, ठीक है। और नहीं तो हमने पहले क्रिएट करा होगा, फिर इसको अटैच करा है वहां पे, ठीक है, और फिर नेक्स्ट पोजीशन पे आए हैं, मतलब फाइनली हम सेकंड कैरेक्टर के लिए इस पे आएंगे। सेकंड बेसिकली मतलब कि पीछे से सेकंड, ठीक है ना, फर्स्ट हो गया हमारा, सेकंड पे आए। तो अब देखो, अब देखो हमने अब यहाँ पे क्या पता चल गया, एक चीज तो पता चल गया ना कि हमने पीछे से एक कैरेक्टर एक कैरेक्टर हमने पीछे से इंसर्ट कर दिया ट्राई में। अब हो सकता है ना कि ये भी किसी का सफिक्स हो, ठीक है। अब ये किसी का सफिक्स होगा तो अब हमें इसके लिए चाहिए होगा ना भाई कि ये जिस वर्ड से अभी आ रहा है उस वर्ड का इंडेक्स क्या है और उसका साइज क्या है, उसके हिसाब से हमें देखेंगे कि हमें ये लेना है कि कोई दूसरा लेना है। तो उसके लिए हमने सिंपल सा चेक लगा के रखा है कि अगर देखो करंट का कर साइज, करंट का कर साइज, कर साइज, अच्छा यहाँ जो हम साइज की बात कर रहे हैं वो मैंने कर साइज से डिनोट किया। अब देखो हम जब ने ए इंसर्ट कर दिया तो अब हमारा करंट पॉइंटर इस पे है, ठीक है ना। स्टार्ट हमने इससे किया था, ठीक है, सॉरी यहाँ पे बी इंसर्ट करा ना हमने, सॉरी, ठीक है, तो यहाँ हमने बी इंसर्ट कर दिया। अब हमारा करंट पॉइंटर इसको पॉइंट कर रहा है, तो इस पे अब हम क्या करेंगे कि अब हम यहाँ पे लिख देंगे कि हमारा जो यहाँ तक जो ये ये इसके पहले तक वाला जो था ना, इसके पहले तक वाला था वो उस कॉमन प्रीफिक्स का, क्योंकि याद करो जब हम इंसर्शन कर रहे थे ना तो लास्ट में हम एक एक्स्ट्रा नोड डालते हैं जिसमें सब सब के सब नल हो रहे होते हैं, ठीक है। तो इसमें भी हमारा क्या हो गया, सेम मैच हो रहा है कि इसके पहले तक मैच है तो इसके पहले तक का इंफॉर्मेशन या उसका इंडेक्स और उसका साइज हम उसके नेक्स्ट वाले नोड में स्टोर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो वही चीज हमने करा कि देखो कर यहाँ तक, कर को हमने यहाँ पे भेज दिया, देखो या तो ऐड करेंगे या तो बिना ऐड किए, ठीक है, कर को हमने कर का जो चिल्ड्रन था उस पर भेज दिया। अब देखो अब हम चेक करेंगे कि वहां पे वहां पे जो साइज है, ठीक है, प्रीवियसली अगर कोई है तो ठीक है, और नहीं तो हमने इंडमैक्स डिफाइन किया हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो हम चेक कर लेंगे कि अगर वो साइज बड़ा है तो हमें पता है कि अगर साइज बड़ा है तब तो डेफिनेटली जो ये नया वाला इंडेक्स आया है, ठीक है, इस वाले को हम प्रेफर करेंगे, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने सीधा सीधा उसको अपडेट कर दिया कि करंट साइज को जो इसका साइज होगा वो अपडेट कर दिया, मतलब इस पर्टिकुलर आईथ इंडेक्स पे जो वर्ड है हमारा कंटेनर में, ठीक है, उसके साइज से, और जो उसका इंडेक्स है वो भी हमने आईथ से अपडेट कर दिया, ठीक है। इक्वल साइज पे हमने क्यों चेंज नहीं करा, क्योंकि हम देखो यहाँ पे जो लूप चला रहे हैं ना वो चला ही रहे जीरो से लेके कंटेनर के साइज तक, लेस देन साइज तक। तो इसका मतलब क्या है कि अगर स्मॉल साइज में हमें पता है कि लेफ्ट मोस्ट ही लेना था तो ये तो ऐसे ही लेफ्ट मोस्ट ही लेगा, इसलिए हमें वो चेंज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो I hope insert वाला फंक्शन बहुत क्लियर होगा। अब चलते हैं सर्च वाले पे। सर्च का लॉजिक एकदम सिमिलर होगा, एकदम सिमिलर, कोई ज्यादा चेंज नहीं। आप कोड भी देखोगे, देखो यहाँ जैसे चल रहा था वैसे यहाँ चल रहा है, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले हर एक क्वेश्चन पे चेक करते हैं कि भाई रूट से स्टार्ट करा सबसे पहले तो, कि रूट से स्टार्ट करा, अब चेक किया कि क्या वो पर्टिकुलर कैरेक्टर है, वो पर्टिकुलर कैरेक्टर है, इसका मतलब क्या है, अगर वो पर्टिकुलर कैरेक्टर इसका मतलब क्या है कि हाँ ठीक है भाई कॉमन सफिक्स मिल गया, यहाँ तक मिल गया, अब हमें आगे देखना होगा कि हो सकता है सफिक्स में और ज्यादा कुछ कॉमन हो, तो हम नेक्स्ट वाले पे चले जाएंगे, ठीक है। अगर ऐसा नहीं हुआ, अगर ऐसा नहीं हुआ इसका मतलब कि क्या ही हो गया कि let's say let's say कि जैसे बी मैच करा, फिर यहाँ पे इसके बाद और भी नोट्स थे ऐसे, ठीक है, या और भी नोट्स होंगे इधर इधर इधर, पर यहाँ पे अब कुछ मैच नहीं करा, इसका मतलब क्या है कि कॉमन यहाँ तक मैच हुआ था, ठीक है, इसके पहले तक। अब देखो हमें पता है कि इसके पहले तक का जो इंडेक्स और साइज का इंफॉर्मेशन है वो तो इसी में स्टोर्ड है, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जब मैच नहीं हुआ था तो यहाँ पे जो इंडेक्स होगा वो हम रिटर्न कर देंगे, वही चीज हम यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। और फाइनली नहीं तो क्या होगा कि अगर मान लो सब कुछ मैच कर ही गया, ठीक है, एकदम एंड तक पहुंच गया, कोई वर्ड था लाइक let's say कि बी सी डी था कंटेनर में और बी सी डी था किसी और में, या कोई एक्स्ट्रा वर्ड भी था लेकिन लास्ट में बी सी डी ये पूरा पूरा सफिक्स हो गया, तो इसका मतलब क्या है कि जो लास्ट में हमने इंसर्ट करा होगा एकदम नल वाले वैल्यूज, ठीक है, वहां पे चले जाएंगे, स्ट्रिंग तो खत्म हो जाएगी, तो जो लास्ट में होगा उसका इंडेक्स या उसका इंडेक्स हम रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो हमने वही चीज करा कि अगर पूरा पूरा मैच हो गया, स्ट्रिंग खत्म हो गई, तो जो अब करंट बचा है हम वहां तक भेज देंगे, मतलब उसका जो इंडेक्स होगा वो भेज देंगे, ठीक है। तो I hope कि ये वाला फाइंड का भी एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब देखो यहाँ पे जब हम रिटर्न कर रहे हैं ना, तो हमने इनिशियली इसको माइनस वन इसलिए रखा हुआ था कि अगर मान लो कि कोई कोई सफिक्स मिला ही नहीं उसको, ठीक है, तब तो माइनस वन रिटर्न किया होगा, तो हम चेक कर लेंगे कि अगर माइनस वन हुआ होगा तो हम उस आई को या वो जो पर्टिकुलर इंडेक्स है उसको अपडेट कर देंगे I N D से। I N D क्या था हमारा, वैसा वर्ड जिसका लेंथ मिनिमम है और वो लेफ्ट मोस्ट हो, ठीक है, वही चीज था एंड में, ठीक है। क्योंकि देखो कॉमन प्रीफिक्स जो था उसका, सॉरी कॉमन सफिक्स था उसका लेंथ क्या हो गया जीरो, तो जो सबसे स्मॉलेस्ट साइज का वर्ड होगा वो देख लेंगे, और उसमें भी हमें सबसे लेफ्ट मोस्ट होता है, मतलब जिसका इंडेक्स सबसे मिनिमम है वो हमें देखना था, तो वही हमने I N D में उसका वो स्टोर करके रखा हुआ इंडेक्स, ठीक है। तो आंसर में हम वही चीज पुश कर देंगे, ठीक है। एक बार रन करके देख लेते हैं, सबमिट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे Solution है, I hope की चीजें इसमें काफी क्लियर हुई होंगी, पर अगर किसी को कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, और अगर आपको चाहिए कि मैं ट्राई पे एक अलग से सीरीज बना दूं तो वो भी बताना, ठीक है। Thank you guys, see you in the next video, bye bye.